औरंगजेब के अंतिम समय जब चारों ओर चोरी डकैती व लूट का माहौल था, नवाब राशिद खां ने अफगानिस्तान के पठानों को मऊ बुलवाया। उनमें से एक थे एन खां। एन खां के दो पुत्र थे, एक थे मुहम्मद खां बंगश, दूसरे हिम्मत खां। एन खां की मृत्यु के समय हिम्मत खां तेरह वर्ष व मुहम्मद खां ग्यारह वर्ष के थे। सर्वविदित है मुहम्मद खां बंगश ने दिल्ली के बादशाह फर्रुखसियर के नाम फर्रुखाबाद शहर बसाया था, लेकिन दूसरे पुत्र हिम्मत खां के बारे में कोई विवरण पढ़ने को नहीं मिला। जिज्ञासा वश जानने की कोशिश की। बुलंदशहर के वालिदाद खां के बारे में पढ़ते समय एक लिंक मिला। इस लिंक की वजह से दोनों खानदानों में संबंध स्थापित हो पाया। 1750 के पहले हिम्मत खां के पुत्र मुर्तजा खां की शादी मुगल जनरल व सिंधिया आर्मी की सेना में जनरल इस्माइल बेग हमादानी की पुत्री से हुई। पलवल हरियाणा में स्थित इस्माइल बेग हमादानी की काफी जागीर दामाद मुर्तजा खां को प्राप्त हुई। उस समय मुर्तजा खां एक उच्च कोटि के मध्यस्थ कर्ता थे। मराठों व राजा जसवंत सिंह होलकर के बीच मध्यस्थता ए मुर्तजा खां ने ही कराई थी। 1813 में लॉर्ड लेक की सहायता से मुर्तजा खां ने नीलामी में जहांगीराबाद की स्टेट खरीद ली। मुर्तजा खां के पुत्र मुस्तफ़ा का जन्म 1804 में हुआ। बुलंदशहर का वालिदाद खां, जिसने अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों को छक्का मारा था, से संबंध के कारण मुर्तजा खां को सात वर्ष की कैद की सजा दी गई। उन्हें घर में ही कैद कर लिया गया। अठारह सौ उनहत्तर में दिल्ली के मोहल्ला चेलान में मुर्तजा खां का देहांत हो गया। मोहल्ला चेलान मोहम्मद खां द्वारा दिल्ली में बसाया गया था। इस समय इनके पुत्र मुस्तफ़ा खां की उम्र सात वर्ष थी। आगे चलकर मुस्तफ़ा खां एक बहुत बड़े शायर हुए। इनका तखल्लुस था नवाब शैफ्ता। इन्हें मिर्जा गालिब, हसरत मोहानी, हाली व जोंक के समकक्ष माना जाता था। मुस्तफ़ा खां के तीन पुत्र थे, नवाब मोहम्मद अली खां, नवाब नक्शबंद खां व नवाब ईशाक खां। नवाब नक्शबंद खां के तीन पुत्र थे, नवाब मोहम्मद अली खां, नवाब नक्शबंद खां व नवाब ईशाक खां। संपूर्ण जागीर अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ चौदह तक नवाब नक्शबंद खां के पास रहने के बाद नवाब ईशाक खां के नाम ट्रांसफर हो गई। नवाब ईशाक खां के तीन पुत्र थे, मोहम्मद इस्माइल खां बैरिस्टर Meerut, मोहम्मद इब्राहिम खां कैम्ब्रिज में, अलाउद्दीन एडीसी नवाब रामपुर। जिस जगह पर पिता को सात वर्ष कैद रखा गया था, उसके चारों ओर तीस एकड़ और जगह खरीदकर मोहम्मद ईशाक खां ने मुस्तफ़ा महल बनवाया। आज ये मुस्तफ़ा कैसल नाम से Meerut का पर्यटन स्थल है। उन्नीस सौ अठारह में मोहम्मद ईशाक खां की मृत्यु हो गई। पुत्र नवाब मोहम्मद इस्माइल खां राष्ट्रीय राजनीति में भागीदार हो गए। बाद में मुस्तफ़ा महल राजनीति का मुख्य केंद्र बन गया, जहां अंग्रेजों के खिलाफ स्ट्रेटजी तैयार की जाती थी। जिन्ना, नेहरू, पटेल, नायडू, मौलाना आज़ाद, गांधी आदि।
सभी राष्ट्रीय नेताओं का गढ़ बन गया था। आज यह Meerut में राष्ट्रीय स्मारक के रूप में सुरक्षित है। नवाब मोहम्मद खां बंगश व हिम्मत खां की वंशावली की तुलना की जाए तो पता चलता है कि दोनों वंश देश की आन बान के लिए मर मिटने वाले थे। दोनों ने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में कुर्बानियां दी। एक तलवार का धनी तो दूसरा कलम से धनी था। हिम्मत खां का हेरिटेज संभाल कर रखा गया, लेकिन मुहम्मद खान बंगश के वंशज ऐसा नहीं कर सके। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें व बेल बटन अवश्य दबा दें।